हेलो दोस्तों, welcome to the Backbencher Gamer channel. मुझे अपनी बच्ची को बचाने के लिए पार्ट्स जमा करने हैं क्योंकि लॉर्ड्स ने उस बच्ची की कुर्बानी दे दी है। तो EthanWinters अब जिस विलन की जो लॉर्ड की तलाश में है वो है डॉल मेकर डोना बॉनीवियंटो करके नाम है। तो जंगल में कहीं से रास्ता ढूंढना है मुझे, तो मैं जा रहा हूँ उसकी तलाश में। LadyDimitrescu को मारने के बाद अब ये जो दूसरी विलन है, इसका कद छोटा सा है और ये कहाँ रहती है वो जगह ढूंढनी है। ये नया दरवाज़ा एक खोला है मैंने और ये नई लोकेशन पर मैं आया हूँ। यहाँ पर एक पुल मिला है मुझे, पुल पर मैं जा रहा हूँ तेज़ी से। जंगल है, हर तरफ फॉग फैला हुआ है, नज़र कम आ रहा है मुझे। और यहाँ पर गेट खुला और EthanWinters को इसकी बेगम नज़र आ रही है, मियाँ, जो कि मर चुकी है।
Come with me. There's something I have to tell you.
What's going on?
और इसको समझ नहीं आ रहा, ये कह रहा है व्हाट इज़ गोइंग ऑन। और उसकी गोद में वो बच्ची भी नज़र आई उसको। ये सब ख्वाब है या क्या है। अब ये आगे जा रहा है, अनजान जगह है, देखें फिर से नज़र आई। और ये कह रहा है कि ना रोज़ ठीक नहीं है, वो मियाँ कह रही है रोज़ ठीक नहीं है, तुम्हें उसको
Ethan, you have to fix her.
What the hell is this?
Everyone leaves me.
बचाना होगा।
Even Rose.
ये इसको ऐसे हुलूसिनेशन हो रही है, यहाँ पर सच्ची में कोई नहीं है।
I don't want to be alone.
This can't be real.
ये भी कह रहा है कि ये रियल नहीं है। और मैं चलता चला जा रहा हूँ आगे और यहाँ पर मुझे कब्र नज़र आ रही है, कुछ कब्रें हैं यहाँ पर। और यहाँ पर ये कोई डॉल रखी हुई है, मुझे लगा ऐसा कि जैसे कोई है यहाँ पर। रोशनी भी हो रही है थोड़ी सी।
Am I losing it?
और ये EthanWinters को शक हो रहा है शायद इसका जहनी तवाज़ुन ख़राब हो रहा है। और यहाँ पर एक घर आ गया है और इसके अंदर जाने के लिए यहाँ पर ये लेटर डालने की एक जगह है। तो मैं यहाँ पर, मेरे पास पिक्चर थी मियाँ और रोज़ की, EthanWinters की बेगम और बच्ची की।
What's going on?
तो यहाँ मैंने अंदर डाल दी पिक्चर को, तो ये दरवाज़ा अब खुल गया है। तो मोबाइल की ब्राइटनेस बढ़ा लें क्योंकि एक अंधेरी वाली जगह में अब मैं जा रहा हूँ। तो यहाँ पर मुझे एक लिफ्ट नज़र आई है, मैं इसके अंदर जा रहा हूँ डॉल मेकर डोना बेनीवियंटो के साथ लड़ाई करने के लिए। अब वो क्या बला है वो तो वहाँ जा कर के ही पता चलेगा। और ये लिफ्ट हमें कहाँ ले आई? ये यहाँ पर कुछ मोमबत्तियाँ जल रही हैं, अंधेरा है हर तरफ। और ये बाहर जाने का रास्ता मिल गया। तो हम और ऊंची जगह पर आ गए हैं, पहाड़ी है और ऊपर से आबशार एक नज़र आ रही है। नायग्रा फॉल की तरह से बहुत तेज़ पानी ऊपर से गिरता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पर इस पहाड़ी की चोटी पर एक खौफनाक सा घर भी नज़र आ गया है। तो अब इस घर के अंदर चलते हैं। हाउस बेनीवियंटो उसी का घर है डॉल मेकर का। तो अंदर चलते हैं।
और ये दरवाजे को धक्का दे करके अंदर आ गया हूँ मैं, नई जगह। और यहाँ पर कोई डोर पड़ी हुई है, यहाँ पे क्या है, कोई फल फ्रूट पड़े हुए हैं। राइट साइड पे भी रास्ता है, लेफ़्ट साइड पे भी कोई रास्ता नज़र आ रहा है। और गन निकाल लिए हमने। और यहाँ पर ये दरवाज़ा सही से खुल नहीं रहा, कमरे में कुछ सामान पड़ा हुआ है। और राइट साइड पर जा कर के देखता हूँ यहाँ पे कुछ है कि नहीं। यहाँ पर एक दरवाज़ा है जो कि लॉक है, ठीक है, और चाबी लगाने की भी ऑप्शन नहीं है। तो ऊपर चलता हूँ। ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ हैं यहाँ पर। और यहाँ पर क्या सीन है, ये कोई स्टैचू रखा हुआ है और कुछ भी नहीं है, और तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे। ये डिब्बे वगैरह रख करके रास्ता बंद किया हुआ है। और यहाँ पर ये दरवाज़ा खोला मैंने, और यहाँ कुछ है क्या? यहाँ कुछ नहीं है। एक बेडरूम है और ये अलमारी है, इसको खोल के देखता हूँ। इसके अंदर भी कुछ नहीं है। एकदम सन्नाटा, खामोशी है यहाँ इस पूरे घर में। और ये दराज खोलने का ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, तो इनको नहीं खोलना होगा। तो यहाँ से अब चलते हैं। इसके अलावा और कोई जगह हमें नज़र नहीं आई। और इसकी तस्वीर देख लें, बहुत ही खूबसूरत है। बस इस, मुझे ये पता है कि इसका कद छोटे से कद की है ये। और यहाँ पे अच्छा ये दरवाज़ा मिला हमें, इसको खोल करके हम अंदर आ गए हैं। और ये एक डाइनिंग रूम है, टेबल पे कुछ रखा हुआ है। और ये डॉल जो बाहर नज़र आई थी मुझे कबर पे, ये यहाँ पर भी है। एक और दरवाज़ा, और अंदर आता चला जा रहा हूँ मैं घर के। बहुत खामोशी, एकदम सन्नाटा, जैसे कोई रहता नहीं हो इस घर में। और यहाँ पे एक और दरवाज़ा आ गया और ये एक और लिफ्ट है। इस दरवाज़े को खोलने की कोशिश कर रहा हूँ मगर ये बंद है। तो लिफ्ट का बटन दबा दिया हमने और लिफ्ट से चलते हैं, देखते हैं लिफ्ट कहाँ लेकर के जाती है। इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं था, कोई और रास्ता नहीं था। और ये लिफ्ट हमें घर के नीचे लेके जा रही है, बेसमेंट में। और अब हम यहाँ पहुँच गए। यहाँ पर एक दरवाज़ा है, लेफ़्ट साइड पे नज़र आ रहा है, इसको खोलते हैं। और यहाँ पे क्या सीन है, एक पेंटिंग लगी हुई है। और यहाँ पर प्रोजेक्टाइल, प्रोजेक्टर रखा हुआ है फिल्म लगा देखने के लिए। और सामने स्क्रीन है और ये मैं चला नहीं सकता।
ये तो पूरा बड़ा अच्छा सा घर बना हुआ है, बुक्स वगैरह हैं। और ये एक बुक के ऊपर ऑप्शन आ रहा है alkaloids of mountains mountainous plants, किसी बुक का नाम है। और उस बुक के साथ और कुछ करने का ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे निकलते हैं इस कमरे से, दूसरे कमरे में चलते हैं। अच्छा, ये लिफ्ट से मैं आया हूँ। यहाँ पर ब्रेकर बॉक्स है, यानी कि बिजली वगैरह ऑन ऑफ करने के लिए। यहाँ से मैं वापस जा सकता हूँ। लिफ्ट चल रही है अभी भी, तो वापस तो नहीं जाना। इस घर को, बेसमेंट को चेक करना है कि यहाँ क्या है, क्या कहानी है। और ये अंदर से अंदर आता चला जा रहा हूँ मैं घर के। डर लग रहा है। अलमारी बंद है, नहीं खोल सकते। दराज बंद है, नहीं खोल सकते। ये दरवाज़ा लॉक है। आगे चलते हैं और आगे चल रहे हैं। या अब मैं रास्ता भूल गया हूँ वापस जाने का। वापस कहाँ से आया था कुछ याद नहीं, बस लिफ्ट तक पहुँचना है। और ये एक बहुत बड़ा दरवाज़ा आ गया यहाँ पे, और लेफ़्ट राइट पे टेबल रखे हुए हैं। और अब मैं सामने चलता हूँ और ये सामने एक डॉल है, इसको मैंने जैसे ही कुछ करने, और ये कह रही है कि मैं तुम्हारा बहुत टाइम से वेट कर रही हूँ, मैं तुम्हारी बहुत अच्छी बेटी बन सकती हूँ रोज़ से भी ज़्यादा, तो तुम मेरे साथ हमेशा हमेशा के लिए रह रहो। और अंधेरा हो गया है मुकम्मल, और बहुत ही क्रीपी सी हंसने की आवाज़, और सामने एक डमी, और सारा वेपन गायब हो गया। जो जो सामान जमा किया था मैंने वो सब गायब हो गया। और ये एक डमी है, लाश है। तो इसके बाजू में कोई ऑप्शन आ रहा था तो मैंने खींचा, तो यहाँ पर मुझे कोई चाबी जैसी चीज़ मिली। और ये लकड़ी या प्लास्टिक का ऐसा लग रहा है बना हुआ है स्टैचू।
That's a kid. Can you believe it? She, she's so energetic.
और मुझे
It's crazy.
रेडियो पे आवाज़ आ रही है किसी की। और यहाँ पर ऑप्शन मैं देख रहा हूँ क्या करना क्या है, इसके पार्ट पुर्जे और भी निकालने हैं क्या। तो जब तक बाकी कमरे को चेक करता हूँ। और यहाँ पर मुझे लग रहा है ऐसे कि अच्छा ये टैपरेटर मिल गया। यहाँ पे गेम सेव कर लेना है ताकि गेम नेक्स्ट टाइम यहीं से शुरू करूँ। और कमरे की चेकिंग करता हूँ, कोई काम की चीज़ मिल जाए। यहाँ पर डॉल्स के पार्ट पुर्जे हैं, क्योंकि जिस विलन से लड़ने आया हूँ उसका नाम डॉल मेकर है। और यहाँ पर बंद गली आ रही है लग रहा है। और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, एक दरवाज़ा है और इस पे कोई पज़ल सॉल्व करना है। तो यहाँ पर मैं वीडियो को एंड करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि ये दरवाज़ा कैसे खोलता हूँ और यहाँ इस जगह से मैं कैसे निकलता हूँ। तो यहाँ तक देखने का आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.